शेहर की सदर्थाना शेत्र के धईया के समीप दो दिन पहले गोबर फेकने को लेकर हुए मारपीट में गायल पचास वर्षिय विमल यादव की बुधवार को मौत हो गई मौत की खबर पाकर स्थानिय लोग उग्र हो गए और धगया के समीप सड़क जाम कर दिया जिसकी सूचना मिलने पर भारी संख्या में पुलिस बलतैनात की गई वहीं पुलिस ने कारिवाई करते हुए आरूपी युवक को गिरफतार कर घटना में प्रियोक्त टांगी को बरामत कर लिया है पुलिस ने आरूपी युवक को भारी सुरक्षा बंदुबस्त में थाने ले गई है मालूम हो कि दो दिन पूर्व विमल यादव नामक व्यक्ति को वहीं के एक युवक ने पीछे से कुलहाड़ी से हमला किया था जिसके बाद विमल यादव गंभी रूप से घायल हो गए परीजलों ने आनन फानन में उन्हें शेहर के एक नीजी नर्सिंग होम में भरती कराया था जहां सती बिगरने पर बहतर इलाज के लिए उन्हें दुरगापुर ले जाया गया वहाँ इलाज के दोरान बुदवार की सुभा उनकी मौत हो गई जिसके बाद मौत की खबर सुनकर आस पास के लोग उग्र हो उड़े और भारी संख्या में आरोपी की घर को गह लिया मामले की जानकारी होने पर सदर पुलिस ने त्वरित कारेवाई करते वे भारी संख्या में पुलिस बलको तैनाद किया और आरोपी तथा घटना में प्रियोक्त टांगी को बरामत कर ठाने ले गई है जाए आए हुगया उसके पार जमीन लिए देने के अद के बाह हुआ है कि गेट पर से वहाँ गेट से राकें शाजब का बलता है जिए ज रेखिट कौरता पार पिछे से मडिया हम तुमें को मारतें के तुम पते मीलगों अरहा करें को अधसा साफ़ उधर सिद्ध देख रहा था लेंग को कि hearts में आदमी का नाम हम तो नहीं जानता है लड़का जानता है मारते हुए देखा, वोला हिंचार को था, हम चीन रहे बताया, टांगी फिर गॉंडी के पार भी जा, आज मिला है, टांगी भी बरामत होगी, यह मिला जूरी, यह मिला उस दिन तो छूरी हम लोग थाना में देदी है, पिमल जादव क्या करते हैं, पिमल जादव जानवर का दुहाली है, जानवर का अपना धंदपानी करता था, बहुत सुसील आदमी थे, किसी से जहगडा ने, जंजट ने, और पुछो, बेदिगम इतना इनसान आदमी एक छोटा बचा भी अगर तो गाली तो तो हसीय के बात बताता था, इसी से भी आई तक जहगडे जहट नही जलान में हम लोग भरते किया, जलान से लेकर पिर दुलगा फुरु उसको जो वही को बोला कि इसका माता का जो अपरेशन होगा, फिर आम लोग दुलगा फुरु वेजा महाजोसर्च देखिया, आज का घटना की, जट हो, जट हो गया, पर आपको चाना माद आपको ज़ा झाइव को जब Love शुरु औे का जट वेरा का जापको जब हुआि को जब होगा heh